दोस्तों ये टक्टर है आईसर का 333 और इसके डीजल टैंक में फस चुका है कच्छडा जो कि ये बरावर रेस नहीं पाता है और अलग तरीके का आवाज करता है जला एक बार इस्टार्ट करके दिखाईए आप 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 और यह आप अब आज तो चेक्किये होंगे कि इसका डीजल यह पूरा गाड़ी नहीं पा रहा है तो चलिए हम टंकी को साप करते हो और टंकी को कैसे साप करते हैं यह आपको हम बताएंगे तो सबसे पहले यह है 24 नमबर बोल्ट जिसे हम खोलेंगे तो पूरा टंकी का नोजल गिर जाएगा और इसके बाद हम इस टंकी को साप करेंगे डीजल टंक का में सप्लाई पाइप जिसे बोल्ट खोल कर बहा निकालते हैं में कचड़ा यहीं पे फसा हुआ है तो बोल्ट खोल चुका है अब इसकाम पहले डीजल निकाल रहा है और इस पानी को आप देखिए पानी के साथ डीजल गिर रहा है अब जाए अब जाए अब जाए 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 तो यह है टंक का में नोजल और इसमें देख सकते हैं कितना कचला फसा हुआ है तो इसके ही कारण हमको लगता है कि डीजल खतम हो गया लगिन डीजल नहीं काचला स्वऑ हो गया कभी भी डीजल को अगर आप टंकी में डालें साप करके डालें इसके आप करते हैं उसके बाद देख्या चल रहा है तर इस का रेकट को का आज बरस नहीं है बाटे कुछ खराब लाना तो इस अधार रहे हैं डीजल टैंक में डीजल निकालने के बाद भी कचड़ा रह जया है इसलिए हम इसको पूरा पानी भार के और साप करेंगे तो आनना ये पानी है याद ऑधिजल बहा रहे हैं अब जो नोजल में कचला फसा हुआ था उसको सिटिंग करके नोजल को हम फिट कर देते हैं और टैक्टर को चला की देखते हैं कि कैसा चल रहा है आप सो क्या है जो आप सो कि अच्छा गया है तो मकी एक बता मैं इन जो असराब न कि अ इसलवार गया है यह मार यह निचे ले कि अच्छा ड़ लेते हैं उसके बाद श्टार करके देखते हैं जड़ा न गले एंट यह लेता है कि कर दो प्समला हुआ जुट कर सादा है, पाओ है कि पांट कर सादा है। कर दो चाद पाओ है। क्वाओकि वाओने जीन के और में यह है। झाल